Hey everyone, welcome back to our channel. तो जैसा कि आप लोग को थंबनेल से पता चल ही गया होगा कि ये आपका Integral calculus का वीडियो है, जो कि आपका Bsc 1st year का जो Paper2 है उसका Group B है। ठीक है, तो इस चैप्टर में हम लोग क्या, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि syllabus के बारे में डिस्कस करेंगे, साथ में जो हम लोग है Basic concept देखेंगे Integral calculus का। ये आपका फर्स्ट Lecture है तो ओवरऑल Basic ही होने वाला है, और ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आए और Integral calculus क्या होता है, इसका syllabus क्या है और कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, साथ में हम लोग इसका कुछ कंसेप्ट भी देखेंगे। तो ये वीडियो आप लोग के लिए देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आपने ट्वेल्थ में अच्छे से नहीं पढ़ा है या पढ़ा है फिर भी कोई बात नहीं, आप लोग को रिवीजन की तो ज़रूरत पड़ेगी, तो आप लोग इस वीडियो से रिवीजन कर सकते हो और अच्छे से आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपका एक भी डाउट बचे नहीं। ठीक है, तो आपने अगर हमारे Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आप लोग को पीडीएफ और जो भी नोट्स वगैरह होते हैं, जो भी डाउट्स होते हैं वो बेसिकली वहाँ पे क्लियर हो जाते हैं। और आप लोग को जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो Bsc सेकेंड ईयर का या फर्स्ट ईयर का आप लोग को चाहिए तो वहाँ से मिल जाता है। Previous year question, model set का सॉल्यूशन, ये सारा चीज़ मैं वहाँ पे बेसिकली प्रोवाइड करती हूँ, तो आप लोग वहाँ से ले सकते हैं। और चलिए हम लोग देखते हैं कि हमारा बुक कौन सा लेना है। तो आप लोग को syllabus हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, syllabus से पहले हमें देख लेते हैं कि हमें बुक कौन सा लेना होता है Bsc 1st year Integral calculus का। तो जब भी आप लोग बुक लेना चाहे तो यहाँ पे डिग्री लेवल आप लोग को Integral calculus का बुक लेने के लिए आप लोग कौन सा बुक प्रीफर करेंगे, आप लोग दास गुप्ता या फिर लालजी प्रसाद का भी बुक प्रीफर कर सकते हैं। दास गुप्ता का बुक ले लीजिएगा या फिर लालजी प्रसाद, लालजी प्रसाद का बुक ले लीजिएगा। दोनों ही बुक बहुत ही अच्छा है आप लोग को Bsc के लिए। तो बेसिकली आपको अगर सिर्फ Bsc करना है, आगे भी आप लोग करना चाहते हैं एमएससी, तो ये भी बहुत अच्छी बात है, तो आप लोग उसके लिए भी बुक ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए कि आप लोग को अभी तो बस Bsc के लिए जितना सफिशियंट बुक चाहिए वो आपको लालजी प्रसाद और दास गुप्ता का बुक बहुत ही अच्छा है, तो आप यही दोनों बुक मैं बोलूँगी कि आप लोग ले लीजिए। अब चलिए हम लोग देखते हैं syllabus क्या है। जैसे कि आप लोग को पता होगा कि Bsc 1st year में Integral calculus का ये वीडियो है, तो आप लोग सोच रहे होंगे कि हाँ कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन आते हैं। तो नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन थ्री इससे पूछे जाते हैं अगर लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाए तो। ठीक है, तो टोटल थ्री क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, और शॉर्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर लीजिए, इसी रेशियो में कुछ आएगा। ठीक है, सॉरी Integral calculus इससे आपका ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछा जाएगा अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है। ठीक है, वो तो आपका सब्जेक्टिव का पैटर्न था, ये आपका सब्जेक्टिव का हो गया। अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है, अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है तो आपका इससे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आएगा। जैसा कि आपको पता होगा कि जो दो हज़ार बीस से तेईस सेशन है, ठीक है, अभी भी बच्चों को कन्फ्यूज़न है कि हमारा एग्ज़ाम ऑब्जेक्टिव होगा कि सब्जेक्टिव, तो ये बीस से जो तेईस सेशन है इनका एग्ज़ाम सिर्फ ऑब्जेक्टिव होगा और बाकी सबका एग्ज़ाम सब्जेक्टिव होगा। इसीलिए सब लोग जो है वो सब्जेक्टिव का प्रिपरेशन कीजिए और बीस से तेईस जो सेशन है वही लोग सिर्फ ऑब्जेक्टिव का प्रिपरेशन कीजिए। ठीक है, तो आप लोग ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चन आप चाहते हैं तो आप लोग मुझे पर्सनली मैसेज करके बोल सकते हैं, तो या फिर कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, या टेलीग्राम पे मुझे ग्रुप में बोल सकते हैं। हालांकि मैं ग्रुप में nine A nine P M to nine thirty P M तक मैं सबको रिप्लाई देती हूँ, तो उस टाइम अगर आप मैसेज करते हैं तो आपको भी अच्छे से रिप्लाई मिल जाएगा और फिर आपको वो वीडियो भी आप लोग को जल्दी मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम syllabus देखते हैं, syllabus में क्या दिया हुआ है। तो syllabus में फर्स्ट टॉपिक आपका दिया हुआ है। फर्स्ट में आपको क्या पढ़ना है, integration of rational and irrational function, ठीक है। तो जो भी रेशनल और इरेशनल फंक्शन होते हैं उनका integration हमें देखना है। उसके बाद integral as limit of sum, ठीक है। थर्ड है आपका इवेलुएशन ऑफ डिफिनिट integral, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका रिडक्शन फार्मूला। उसके बाद यहाँ पे Curve tracing पढ़ना है आपको, Area of curve निकालना कैसे कैसे फाइंड किया जाता है, ठीक है। उसके बाद Length of curve कैसे फाइंड किया जाता है। साथ में आप लोग को देखना है volume and surface area of solid of revolution, ठीक है। तो यही सारा टॉपिक है आपका syllabus में। आप लोग syllabus भी उठा के देखो तो बस यही सब टॉपिक है। तो अगर आप बुक की बात करें तो बुक में आपको टोटल नाइन या टेन चैप्टर है, नाइन और टेन चैप्टर है, तो आप लोग को पढ़ने में ज़्यादा मतलब टाइम लग सकता है हालांकि, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि शॉर्ट में मैं बताऊँ। तो यहाँ पे मैं कंसेप्ट का और फिर अलग से क्वेश्चन का वीडियो बनाते जाऊँगी, तो जिसको भी जो चाहिएगा वो देख लेगा। और एक और चीज़ मैं बता दूँ कि इसको आगे से हम लोग integration स्टार्ट करने से पहले हम लोग एक और चीज़ मैं बता देती हूँ कि हमारा एक और चैनल है जिस पे आप लोग को daily current affair, newspaper editorials, आपको जीके, जीएस, रीजनिंग, मैथ जो भी होता है वो आपके सारे कंपटीशन के एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट जो भी है वो मैं दूसरे चैनल पे अपलोड करती हूँ। तो आप लोगों को उस चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप लोग जाके फटाफट उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में वीडियो जो भी अपलोडेड है उसको लाइक कर लीजिएगा। आप लोग रेगुलर रहिएगा तो वहाँ से आप लोग को जो भी कंपटीशन हो के एग्ज़ाम होते हैं उन सब का तैयारी अच्छे से करा दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पे basic of basic concept of integral calculus. तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि जो क्लास ट्वेल्थ आपका इलेवन ट्वेल्थ तक हमने जो कैलकुलस सिर्फ पढ़ा था, हमें नहीं पता था कि Integral calculus क्या होता है, ठीक है। तो हमने सिर्फ कैलकुलस पढ़ा था और कैलकुलस में हमने दो चीज़ें पढ़ी थी, एक integration और एक डिफ्रेंशिएशन। किसी भी अगर कोई गिवन फंक्शन रहता था तो उसको हम लोग कैसे इंटीग्रेट करते थे और कैसे डिफ्रेंशिएट करते थे, ठीक है। तो यही चीज़ आपने बेसिकली देखा था, ठीक है। आपने कुछ इसके फिज़िक्स में भी पढ़े थे, जैसे किसी भी जो फंक्शन है उसको एक बार डिफ्रेंशिएट करने से आपको वेलोसिटी मिल जाता है, डबल डिफ्रेंशिएशन से आपको एक्सेलरेशन मिल जाता है। तो इस टाइप से integration का काफ़ी ही मतलब ब्रॉडली आप लोग को पढ़ना पड़ता है, आप चाहे आप फिजिक्स के स्टूडेंट हो या फिर मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हो, ठीक है। तो आप लोग को बेसिक अच्छे से समझना बहुत ही कंपलसरी हो जाता है। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि integration क्या होता है। आप integration को दो टाइप से डिफाइन कर दें। अगर पहला टाइप से देखें तो आप लोग सिंपली बोल सकते हैं कि integration जो है वो डिफ्रेंसिएशन का इन्वर्स है। आपने डिफ्रेंसिएशन पढ़ा होगा, हालांकि मैंने कुछ लेक्चर बना रखे हैं डिफ्रेंसिएशन के, तो आपने अगर नहीं देखे तो वो जाके देख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आई बटन पे आप लोग को आ रहा होगा, वहाँ से क्लिक करके जाके देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इन्वर्स ऑफ डिफ्रेंशिएशन, ठीक है, inverse of differentiation is called integration, यानी डिफ्रेंशिएशन का जो इन्वर्स होता है उसको हम लोग जो है integration बोलते हैं। जैसे अगर सपोज कीजिए कि y is equal to x कोई फंक्शन है यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे जब इस y को dy by d x, d x के रिस्पेक्ट में आप डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा, y की वैल्यू क्या है, यहाँ पे y is equal to x है तो y की जगह x पुट कीजिएगा तो dx by dx आ जाएगा, ठीक है, dx by dx आ जाएगा। ये आपका यहाँ से आप ये डिफ्रेंशिएटिंग आप लोग बोल सकते हैं, ये d बाई डी एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट हो रहा है। और साथ में integration की बात करें तो यहाँ पे अगर i is equal to suppose कीजिए कि x को डिफ्रेंशिएट करना है तो आप लोग इस तरीके से कुछ लिखते हैं integration of x of d x, ठीक है। तो x को डिफ्रेंशिएट करने के लिए जब भी हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो वो क्या करते हैं, हमें डिफ्रेंशिएट करते हैं तो उसमें माइनस करते हैं, ठीक है, और इंटीग्रेट करते हैं तो प्लस, समझ ये समझिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने कुछ थोड़ा छोड़ दिया तो मैं यहाँ पे लिख के बता देती हूँ आप लोग को, ताकि आप लोग को कोई भी कंफ्यूजन नहीं हो, ठीक है। तो यहाँ पे बात करें तो d y d y by d x जो है, यहाँ से देखिए d x by d x जो है, अगर आप लोग इसको डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा, डिफ्रेंशिएट करने से आपको क्या मिलेगा, तो जब भी आप यहाँ पे d x by d x को डिफ्रेंशिएट कीजिएगा, ठीक है, डी एक्स के रिस्पेक्ट में, डी एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा, जब भी यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करते हैं ना तो यहाँ पे x का जो पावर होता है, x का पावर सपोज कीजिए कितना है, x का पावर वन है, ठीक है। यहाँ से आप लोग फ्रेशली देखिए x का पावर वन है तो आप लोग क्या लिख सकते हैं, x का पावर, यहाँ पे पावर जो होता है वन वो आगे आ जा, आगे मल्टीप्लाई हो जाता है, तो यहाँ पे वन इंटू एक्स का पावर जो होता है यहाँ पे x का power one plus one minus one हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग देखिए थोड़ा सा क्लियरली मैं बता रही हूँ, तो x d x by d x जो होता है यहाँ पे x का जो पावर होता है वो आगे आके मल्टीप्लाई हो जाता है और जो पावर में से वन माइनस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे वन इंटू हो जाएगा x का पावर वन माइनस वन। अब देखिए इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा, वन इंटू एक्स का पावर वन माइनस वन कितना हो गया, जीरो, और किसी भी नंबर का power zero is equal to क्या होता है, तो वन इंटू किसी भी नंबर का पावर जीरो वन के बराबर होता है तो वन, तो वन इंटू वन आपका वैल्यू कितना आ गया, वन आ गया, ठीक है। तो यही आपका आंसर हो गया।
अगर हम यही इसको x को इंटीग्रेट करने की बात करें तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे माइनस हुआ और यहाँ पे आपका प्लस हो जाएगा। तो x में क्या हो जाएगा, यहाँ पे जितना भी x का पावर जो भी होगा उसमें वन ऐड कर देंगे, ठीक है। तो वन प्लस वन हो गया। अब इसका जो जितना ऐड किया और जो पहले से पावर था उसको यहाँ पे हम डिनोमिनेटर में भी लिख देते हैं। तो x का power one plus one upon one plus one और प्लस यहाँ से कांस्टेंट सी लगा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या आ गया कि x का पावर वन प्लस वन यानी x square upon one plus one यानी टू प्लस सी। तो ये आपका integration का वैल्यू आ गया, ठीक है। तो इस टाइप से आपका जो होता है डिफ्रेंशिएशन और integration होता है, ठीक है। अब देखिए हम लोग दूसरा डिफिनेशन में दूसरे शब्दों में अगर बोले तो हम लोग बोल सकते हैं कि डिफ्रेंशी integration जो है वो क्या है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट का समेशन है। यानी सपोज कीजिए कि कोई कोई पर्सन है जो जिगजैग पाथ से मूव करता है, ठीक है। तो ये समझिए कि कोई भी इसका मतलब फिक्स नहीं है कि इधर से जाएगा, कोई भी फिक्स नहीं है, ठीक है। तो ये जिगजैग पाथ से मूव करता है, तो अब इसको तो आप लोग कोई भी यहाँ पे टू डी थ्री डी का फॉर्मूला ज्योमेट्रिकल का कोई भी फॉर्मूला लगा के इसका सॉल्यूशन नहीं फाइंड कर सकते ना, तो इसको आप लोग क्या करते हैं, इसको छोटे छोटे यहाँ पे पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो जितना भी यहाँ पे इसको छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करते हैं और फिर इसको हम लोग इंटीग्रेट करके और सबका सम कर देते हैं। तो यही आपका जो है आप लोग सीधे बोल सकते हैं summation of infinite number of element is called यहाँ पे यहाँ पे integration, ठीक है। उसके बाद देखिए अब Integral calculus की बात करते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने अभी ऊपर बताया वही चीज़ है, सेम चीज़ है कि कोई भी पर्सन अगर जिगजैग पाथ से मूव करता है तो सपोज कीजिए कि यहाँ से यहाँ तक की लिमिट, यहाँ से यहाँ तक की, यहाँ से यहाँ तक की जो वैल्यू है वन है, ठीक है, और ये वाई एक्सिस पे यहाँ पे वैल्यू टू है, ठीक है। तो ये वैल्यू आपका टू है और ये वैल्यू वन है। तो अगर आप लोग चाहें, आप लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले इसका integration निकालने के लिए, ये पूरा का integration निकालने के लिए आप लोग क्या करेंगे, लिखेंगे suppose I is equal to integration of, ठीक है, यहाँ पे आपको फिक्स दिया हुआ है, इंटरवल दिया हुआ है, तो आपको कहाँ से लेना है, वन से टू तक, ठीक है। तो integration of one to two f x into f x, ठीक है। तो यही किसी भी फंक्शन को एक यहाँ पे वन से लेकर टू तक डिफ्रेंशिएट किया गया, ऐसे करके आप लोग ऐड कर लेंगे तो ये आपका integration निकल जाएगा, ठीक है। अब देखिए Integral calculus, Integral calculus जो होता है इसको हम लोग दो टाइप से पढ़ते हैं, ठीक है। दो टाइप का होता है, आप लोग सिंपली बोल सकते हैं Integral calculus जो होता है वो दो टाइप का होता है। पहला टाइप क्या होता है आपका, यहाँ पे इंडेफिनिट इंटीग्रल, ठीक है, इंडेफिनिट इंटीग्रल, ठीक है, इंडेफिनिट इंटीग्रल। और यहाँ पे जो दूसरा होता है वो होता है आपका डिफिनिट इंटीग्रल, ठीक है।
तो मैं इस वीडियो में ये सब अभी डिस्कस नहीं कर रही हूँ, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे Integral calculus के टाइप से और उसके आगे के जो भी फॉर्मूलेज हैं इंपॉर्टेंट, और साथ में हम लोग उसमें और भी आगे का कंसेप्ट देखेंगे। तो यहाँ पे मैं सिंपली बता दूँ कि इंडेफिनेट integral और डेफिनेट integral क्या होता है, ठीक है। तो इंडेफिनेट integral जो होता है इसमें आप लोग का जो होता है जो लिमिट का वैल्यू होता है वो फिक्स नहीं होता है, लेकिन डेफिनेट integral में आपका वैल्यू फिक्स होता है, ठीक है। वो एक निश्चित डेफिनेट एरिया को ही डिफाइन करता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यही आपका Integral calculus है और Integral calculus का आपका दो टाइप होता है जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए और हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में जो भी वीडियोज़ वहाँ पर अपलोडेड है आप लोग रेगुलर देखते रहिएगा ताकि आप लोग को और भी मतलब जल्दी से जल्दी उस पर भी कंटेंट जो है वो इम्प्रूव करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आप लोग बता दीजिएगा कि आप लोग को नेक्स्ट टॉपिक कौन सा चाहिए। आप लोग को अगर रेगुलर Integral calculus का क्लास चाहिए ना तो आप लोग क्या कीजिएगा कि आप लोग रेगुलर कमेंट करते रहिएगा कि हाँ नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट टॉपिक के ये चाहिए वो चाहिए, तो आप लोग को वो मिलते रहेगा, ठीक है। तो बाय।